इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं the hundred women's का मैच नंबर सेकंड, जो कि WEF-W versus जो है MNR-W के बीच में खेला जाएगा। Wales Fire women's versus Manchester original women's के बीच में ये मैच होने वाला है। dream11 team की प्रेडिक्शन करेंगे, दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन आपको बताएंगे, साथ ही साथ आपको बेस्ट कैप्टन कौन से रहेंगे वेल्स फायर वोमेन्स की तरफ से, मैनचेस्टर ओरिजिनल वोमेन्स की तरफ से बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से रहेंगे, सभी कुछ आपको इस वीडियो में जानने के लिए मिलेगा। तो मेरे भाई वीडियो को यार पूरा देखो, पूरा देखोगे आपको बहुत कुछ जो है सीखने के लिए मिलेगा। वीडियो को स्किप मत किया करो, आपके लिए ही हम वीडियो बनाते हैं ताकि जो है आपको एडवांटेज मिले, आप जो है अच्छी अपनी खुद की dream11 की टीम बना पाओ। डायरेक्टली मैच के बारे में बात करते हैं। Wales Fire women's Manchester women's match number second, जो कि चार बजे से स्टार्ट होगा। सोफी गार्डन्स कार्डिफ इंग्लैंड के वेन्यू पे ये मैच होने वाला है। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, बैटिंग फ्रेंडली जो है पिच देखने के लिए मिलती है, यानी कि अच्छा स्कोर जो है हमें देखने के लिए यहाँ पर मिलता है। नो डाउट यहाँ पर 140 से 150 आप एक्सपेक्टेड करके चल सकते हो कि हाँ भाई लगभग इतना स्कोर जो है बनेगा। और भाई चेसिंग करना एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, तो जो भी टीम टॉस वन करेगी वो जो है फील्डिंग लेना जो है पसंद करेगी। और यहाँ पर जो है फास्ट बॉलर्स को भी एडवांटेज रहता है, तो ये भी चीज़ ध्यान में रखिएगा कि डेफिनेटली फास्ट बॉलर्स के लिए जो है ये पिच जो है फेवरेबल रहने वाली है। वेन्यू पे अगर आप देखोगे टोटल जो है हंड्रेड के आठ मैचेस हुए हैं, तीन बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, पांच बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर अगर आप देखोगे 130 रन है, हाईएस्ट स्कोर अगर आप देखोगे 165 है, लोवेस्ट स्कोर देखोगे 114 रन है। चार बार ऐसा हुआ है कि 150 रन से नीचे का स्कोर बना है आठ मैचेस में, बाकी 150 से 170 रन के बीच में चार बार स्कोर बना है। वेन्यू पर जो लास्ट मैच खेला गया था वो 26 अगस्त को खेला गया था। देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं बना था, चेसिंग करने वाली टीम ने विन किया था। ये वाला मैच भी जो है चेसिंग करने वाली टीम ने जो है विन किया हुआ है। बाकी लास्ट फाइव मैचेस आप यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो आपको आइडिया लग जाएगा कि कितने विकेट्स लगभग गिरते हैं। आठ विकेट इस मैच में गिरी है, नौ विकेट गिरी है, यहाँ पर देखोगे तो बारह विकेट गिरी है, यहाँ पर ग्यारह विकेट गिरी है, यहाँ पर बारह विकेट गिरी है। तो नो डाउट आप आठ से दस विकेट का सिनेरियो लेके चल सकते हो कि लगभग इतने विकेट्स जो है आपको गिरते हुए दिख सकते हैं। और एक सौ चालीस से एक सौ पचास के आसपास मान के चलना कि इतना ही स्कोर आपको देखने के लिए मिलेगा, लगभग बनते हुए जो है इतना स्कोर देखने के लिए मिलेगा। हेड टू हेड की रिकॉर्ड की बात करते हैं। हेड टू हेड के रिकॉर्ड में अगर आप देखोगे दो जो है मैचेस हुए हैं the hundred के, वेल्स फायर वुमेन्स और मैनचेस्टर वुमेन्स के बीच में। एक बार वेल्स फायर वुमेन्स की टीम ने विन किया है और एक बार जो है मैनचेस्टर वो जो है वुमेन्स ने विन किया है। इनके बीच में जो मैच हुआ था 2022 में एक मैच हुआ था, 2021 में एक मैच हुआ था। आप देख सकते हो यहाँ पर हमने जो है ब्रीफ स्कोर कार्ड जो है इनका लिखा हुआ है। दोनों ही टीम की रिसेंट फॉर्म की बात करते हैं। अगर आप रिसेंट फॉर्म देखोगे दोनों ही टीम अपना लास्ट वाला मैच जो है हार के आ रही है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना वेल्स फायर वुमेन्स की टीम ने जो है अपने लास्ट के तीनों मैच में बैट फर्स्ट किया है। बैट फर्स्ट करते हुए हंड्रेड रन से ऊपर का स्कोर किया है। पांचों इनिंग्स में जो है बैट फर्स्ट करते हुए हंड्रेड रन से जो है ऊपर का स्कोर किया है।
और एमएनआर की जो टीम है ना, इन्होंने भी अगर आप देखोगे तो लास्ट के पांचों मैच में जो है हंड्रेड रन प्लस जो है स्कोर किया हुआ है। विकेट्स कौन सी टीम जो है ज़्यादा खर्च करती है, तो डेफिनेटली वेल्स फायर की जो टीम है ना, डब्ल्यू ई एफ की टीम, इन्होंने ज़्यादा जो है विकेट्स खर्च किए हैं कंपेयर टू MNRW के। अब यहाँ पर हम देखते हैं प्लेइंग इलेवन। सबसे पहले वेल्स फायर जो है डब्ल्यू ई एफ वोमेन्स की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। टेनी बेन माउंट के साथ में हेनली मैथ्यूज आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे सारा ब्राइसी हैं। सारा ब्राइसी के बाद में जो है जॉर्जिया इल्विस है, उसके बाद लॉरा हैरिस है, एलेक्स ग्रिफ्थ है, उसके बाद एमी मिंस्डर है, सबीना इस्माइल है, फेरी डिवाइस है, एलेक्स हार्टली है और सी निकोलस है। तो ये डब्ल्यू ई एफ वोमेन्स की जो है प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल भी साइड में हमने लिखे हुए हैं, तो आप प्लेयर रोल भी जो है एक एक प्लेयर का यहाँ पर जो है आप नोट डाउन जो है कर सकते हैं। MNRW Manchester women's की जो है यहाँ पर प्लेइंग इलेवन देखते हैं। लॉरा वोड्रोट के साथ में ईमा लैम्ब आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे फाइव मोरिस है, उसके बाद डेरा डॉटिन है, सोफी लिस्टोन है, अमांदा वेलिंगटन है, कैटी जॉर्ज है, उसके बाद ईथर क्लैंड है, कैथरीन ब्राइस है, फी ग्राहम है और यहाँ पे महिका गौर है। तो ये मैनचेस्टर ओरिजिनल्स यानी कि जो है MNRW की जो है यहाँ पर प्लेइंग इलेवन है। दोनों ही टीम की playing eleven with batting order यहाँ पर हमने जो है लिखा है प्लेयर रोल, तो आप इसको जो है नोट डाउन कर सकते हैं। प्लेयर के स्टैट्स की अगर हम बात करें, टेनी बेन माउंट का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, अच्छा रिसेंट फॉर्म है, बहुत अच्छा करके आपको दे सकते हैं। हेड टू हेड में देखोगे दो मैचेस के लिए हैं, 57 की एवरेज से स्कोर है, तो नो डाउट अच्छा जो है करती हैं। ओवरऑल 100 में देखोगे तो 25 का एवरेज है, बाकी वेन्यू पर देखोगे चार मैचेस में छाछठ रन किया हुआ है। हेली मैथ्यूज का देखोगे बैट बॉल दोनों से परफॉर्म करती हैं, नंबर वन ऑप्शन रहने वाली हैं सीवीसी के लिए। हेड टू हेड में जो है दो मैचेस में 140 रन किया हुआ है, धमाकेदार परफॉर्मेंस दी है। बाकी इनका जो है ओवरऑल वेन्यू रिकॉर्ड और जो है यहाँ पर ओवरऑल रिकॉर्ड जो है हंड्रेड में आप देख सकते हो। सारा ब्राइस कुछ खास ऑप्शन नहीं है, लेकिन अपने दिन पे ग्रैंड लीग में अच्छा कर सकती है। गॉर्जिया इल्विस ठीक ठाक ऑप्शन है, बैट बॉल दोनों से जो है परफॉर्म करेंगी, तो आप अपनी टीम में जो है इनको प्रेफर कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं नोट डाउन कर दे रहा हूँ, वीडियो को स्क्रॉल कर दे रहा हूँ। आप जो है यहाँ पर क्या करना कि वीडियो को पॉज करके जो है एक एक प्लेयर का स्टैट्स अगर आप नोट डाउन करना चाहते हो तो नोट डाउन कर देना। बाकी मैं जब ड्रीम इलेवन की टीम बनाऊंगा ना तो उसमें आपको बताऊंगा कि कौन कौन से बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स रहने वाले हैं जो कि आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम में लेने चाहिए और स्मॉल लीग की टीम में जो है लेने चाहिए। यहाँ पर बात करते हैं टॉप पिक्स की। टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सी रहेंगी। Laura Wolvaardt, Sophie Ecclestone, Hayley Matthews, Tahnee Benmount, Amanda Wellington, Deandra Dottin, Emma Lane और जो है सारा ब्राइस। ये बढ़िया बढ़िया ऑप्शंस हैं। इन प्लेयर्स को जो है आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में लेके जाना। मोस्टली प्लेयर जो है इनको अपनी टीम में लेके आने वाले हैं। स्मॉल लीग में अगर आप जा रहे हो ना CVC, Laura Wolvaardt, Sophie Ecclestone, Hayley Matthews और टेनी बेन माउंट, ये जो है आपको बढ़िया ऑप्शन मिलती है। स्मॉल लीग की टीम में इनको आप जो है सीवीसी जो है प्रेफर कर सकते हो। ये मोस्टली लोग इन्हीं को जो है सीवीसी करके लेके आने वाले हैं।
स्मॉल लीग की टीम में। बाकी अगर आप ग्रैंड लीग में जा रहे हो, अमंदा वेलिंगटन को ट्राई करना, डेरा डोटिन को ट्राई करना, इमा लैम को ट्राई करना और सारा ब्राइस को भी जो है ट्राई कर सकते हो। ऊपर की जो टॉप थ्री है ना, अमंदा वेलिंगटन, डेरा डोटिन और जो है इमा लैम, इनका स्पेशली ध्यान रखना। कम से कम दो दो टीम में इनको जो है आपको सीबीसी करना है। बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाली हैं। ग्रैंड लीग में आपको जो है ग्रैंड लीग यही जिताने वाली हैं, तो मेक श्योर आप जो है इनको ज़रूर से सीबीसी जो है ट्राई करिएगा। और हाँ गाइज, यहाँ पर जो है हमने वेल्स फायर वोमेंस की पूरी full score detail, Manchester women's की जो है और मैनचेस्टर ओरिजिनल वोमेंस की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की स्कोर डिटेल शेयर करी है, तो आप स्कोर डिटेल भी यहाँ पर पढ़ सकते हैं। और टेलीग्राम का चैनल इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि टॉस की information, playing eleven, dream eleven team, सभी चीज़ें आपको जो है Telegram Channel पर देखने के लिए मिलेगी। तो आप जो है टेलीग्राम का चैनल जरूर से ज्वाइन करिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो है लिंक डाल रखी है, Telegram Channel इंपॉर्टेंट रहेगा, आप जो है Telegram Channel पर जुड़ जाना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाली लिंक से ही जुड़ना। बाकी फेक चैनल्स हमारे नाम से बहुत सारे बने हुए हैं, तो आपको फेक चैनल्स पे जो है नहीं जाना है। गाइस ड्रीम इलेवन के अलावा अगर आप कहीं खेलना चाहते हो तो बैट बॉल इलेवन एप्लीकेशन पे खेलो। क्रिकेट, फुटबॉल, कबड्डी, बास्केटबॉल भी यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। अगर आप देखोगे पाँच हज़ार रुपये का गिवे भी चल रहा है और यहाँ पर जो है दोनों ही मैचेस में, मेंस वाले मैचेस में और वुमेंस वाले मैचेस में, दोनों में जो है गिवे चल रहा है। साथ ही साथ अगर आप देखोगे ग्रैंड लीग में आपको जो है डिस्काउंट एंट्रीज मिलती है, लोएस्ट जो है एंट्री फीस है यहाँ पर, कंपटीशन काफ़ी लो है और साथ ही साथ आप पांच अपनी जो है टीम बिल्कुल फ्री में यहाँ पर जो है गिवे में जो है ज्वाइन कर सकते हो। एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है। इस एप्लीकेशन की brand ambassador Deepti Sharma R Sai Kishore है और ये एप्लीकेशन जब से लॉन्च हुई है मैं तब से इस एप्लीकेशन पे खेल रहा हूँ। आप भी इस एप्लीकेशन पे खेलो, लूडो वगैरह भी जो है गेम आप यहाँ पर खेल सकते हो। काफ़ी प्यारी और बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। रॉयल ब्रो रेफर कोड है, तो मेक श्योर आप जो है रेफर कोड जो है रॉयल ब्रो जरूर से डाल देना। ड्रीम इलेवन पे चलते हैं, जहां पे अपनी जो है टीम रेडी कर लेते हैं। इन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करूं तो स्टार्टिंग के पहले मैच में मैं हमेशा से आपको बोलता हूं कि बहुत ज़्यादा एक्साइट होकर जो है आपको इन्वेस्ट नहीं करना है, थोड़ा सा जो है कम इन्वेस्ट करना है। विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करेंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको जो है थर्कलैंड, सारा ब्राइस, आपको दो ऑप्शन मिलती है। डेफिनेटली सारा ब्राइस बहुत बढ़िया ऑप्शन है, इनको अपनी टीम में डायरेक्टली पिक, पिक करना। डंकली अगर खेल गई डायरेक्टली हमारी टीम में आएंगी। बाकी जो है मैंने इमा लैम और लॉरा वॉड्रोट और टेनी बेनमाउंट, इन तीनों को अपनी टीम में लिया है। डंकली का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है और आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। मैंने हेली मैथ्यूज को लिया है, कैथरीन ब्राइस को अपनी टीम में लिया है, जी इल्विस ये जो है बढ़िया ऑप्शन है, इनको अपनी टीम में लेके चलते हैं। डेरा डोटिन को भी अपनी टीम में लिया है। बॉल से अगर मैं बात करूं सोफी लिस्टोन, अमांडा वेलिंगटन और जो है सबीना इस्माइल, ये तीनों जो है डायरेक्टली हमारी टीम में आएंगे। बाकी कुछ अलग करना चाहते हो तो हार्टली और जो है फेरी डिवाइस, इनको जो है अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ये भी जो है ग्रैंड लीग के हिसाब से बहुत अच्छी जो है ऑप्शन रहने वाली हैं।
चलते हैं सीवीसी की तरफ। सीवीसी की अगर मैं बात करूं, नो डाउट हेली मैथ्यूज जो है मेरी कैप्टन रहने वाली हैं। और वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूं ना तो देखो यार आपको जो है इमा लैम अच्छी ऑप्शन मिलती है, बैट बॉल दोनों कर लेती हैं, एडवांटेज जाता है, लेकिन क्या पता बॉल करेंगी या नहीं करेंगी, ये जो है ध्यान में रखिएगा। बाकी कैथरीन ब्राइस के साथ में भी जो है सेम जो है चीज़ है और डेरा डोटिन के भी साथ में सेम है। तो ये तीनों जो है कुछ अलग करना चाहते हो तो भाई इनको जो है आप एज अ सीवीसी जो है ट्राई कर सकते हो। मैं अगर बात करूं अपनी तो मैंने सोफी स्टोन को यहाँ पर जो है वाइस कैप्टन से दी है, जो कि मुझे थोड़ी बहुत जो है सेफ ऑप्शन लग रही है और मैं सेफ जो है जाना चाहूँगा फर्स्ट मैच में। टीम प्रीव्यू की बात करते हैं, पाँच छः का कॉम्बिनेशन बनाया है। वेल्स फायर वुमेन्स के मैंने पाँच प्लेयर लिए हैं, छः प्लेयर मैंने जो है मैनचेस्टर ओरिजिनल वुमेन्स के लिए हैं। सारा ब्राइस है हमारी टीम में, टेनिबेन माउंट है, लॉरा वड्रॉट है, ईमा लैम्ब है, हेली मैथ्यूज है, डेरा डोटिन है, गोर्जिया इल्विस है, कैथरीन ब्राइस है, सोफी लिस्टोन है, सबीना इस्माइल है और अमंदा वेलिंगटन है। ये हमारी टीम रहने वाली है द हंड्रेड वुमेन्स सेकंड जो है मैच के लिए। आई होप वीडियो आपको जो है इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। गाइज अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन आएगा ना उसे ज़रूर से प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।